नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूं। कल से खुलेंगे यूपी के सभी परिषदीय स्कूल। साथियों, इसके लिए दिशा निर्देश आ गए हैं। अभी जो पढ़ाई होगी वो ऑनलाइन ही जारी रहेगी और इसके साथ साथ शिक्षकों की उपस्थिति के लिए दिशा निर्देश क्या-क्या होंगे आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। साथियों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative video WhatsApp group और informative वीडियो टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो चलिए जानते हैं क्या दिशा निर्देश आए हैं। कोरोना महामारी की दूसरी लहर के लगातार घटते मामलों के बीच उत्तर प्रदेश में विभिन्न व्यापारिक आर्थिक गतिविधियों के साथ-साथ शैक्षणिक कार्यों से भी आंशिक रूप से प्रतिबंध हटाए जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश सरकार में राज्य में सभी शासकीय प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों को 1 जुलाई 2021 से खोले जाने के आदेश दिए हैं। हालांकि फिलहाल बच्चों को स्कूल आने की इजाज़त नहीं होगी, लेकिन विद्यालय प्रबंध प्रबंधन अपने अध्यापकों और कर्मचारियों को शैक्षिक और गैर शैक्षिक कार्यों के लिए ज़रूरत के अनुसार बुला सकते हैं। छात्र छात्राओं की ऑनलाइन पढ़ाई ई पाठशाला के माध्यम से जारी रहेगी। सरकार ने स्कूलों में सख्ती से कोरोना नियमों का पालन करने का आदेश दिया गया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने इससे पहले सभी स्कूलों को 30 जून तक बंद करने का आदेश दिया था। यहां सभी सरकारी, गैर सरकारी, परिषदीय आदि विद्यालयों में ऑनलाइन तरीके से शैक्षणिक गतिविधियों को संचालित किया जा रहा है। पिछले दिनों उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद के सचिव प्रताप सिंह बघेल ने सभी बेसिक शिक्षा अधिकारियों और मंडलीय सहायक शिक्षा निदेशकों को भेजे निर्देश में कहा कि कक्षा 1 से 8 तक के प्राथमिक और उच्च प्राथमिक स्कूलों में शिक्षक व कर्मचारियों को प्रशासनिक कार्य के लिए आने के लिए अनुमति दी जा रही है। विद्यालय केवल प्रशासनिक कार्य के लिए खोले जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश में कोविड के चलते स्कूलों में पढ़ाई लिखाई पर बड़ा असर पड़ा है। अब कोरोना वायरस का असर कम होने पर माध्यमिक शिक्षा परिषद स्कूल खोलने की तैयारी में है। नौवीं से बारहवीं तक की कक्षाओं के लिए स्कूल खोलने पर विचार किया जा रहा है। इसके लिए शिक्षा बोर्ड के सचिव दिव्यकांत शुक्ल ने 23 जून को शाम तक जिलों से अभिभावकों की राय मांगी थी, लेकिन जवाब जवाब देने में अधिकांश अभिभावकों ने रुचि नहीं दिखाई। अब फिर से राय मांगने की तैयारियां है। निर्धारित तारीख तक प्रदेश से गिने चुने मंडल से ही इस आशय की रिपोर्ट बोर्ड मुख्यालय पहुंची। जो रिपोर्ट आई है इसको उसमें स्कूल न खोलने की भी राय है। इससे बोर्ड बहुमत के आधार पर अभिभावकों की मंशा का अनुमान नहीं लगा पाया कि स्कूल खोले जाएं या नहीं। ऐसे में एक बार फिर अभिभावकों की राय मांगे जाने की तैयारी है। बहुतायत में मिलने वाली राय के आधार पर निर्णय लिया जाएगा। इधर बच्चों को कोरोना रोधी वैक्सीन लगने तक अभिभावक उन्हें स्कूल भेजने के पक्ष में नहीं है। बोर्ड अभिभावकों की राय एकत्र करने के बाद कोई फैसला ले सकता है। एक जुलाई से क्या-क्या शिक्षण कार्य शुरू होंगे इसके बारे में भी जान लेते हैं। शत प्रतिशत बच्चों का विद्यालय में नामांकन कराना सबसे पहला कार्य आपका यही होगा। मध्याह्न भोजना भोजन योजना के तहत भेजी गई परिवर्तन लागत की धनराशि छात्र छात्राओं व अभिभावकों के बैंक खाते में प्रेषित करना और मिले खाद्यान्न का वितरण कराना। इसके साथ साथ निःशुल्क पाठ्यपुस्तक का वितरण कराना, ये भी कार्य करना होगा। परिषदीय इस विद्यालयों में ऑपरेशन कायाकल्प की गतिविधियों को पूरा करना, ये भी आपका महत्वपूर्ण कार्य होगा। इसके साथ साथ मिशन प्रेरणा के तहत ई पाठशाला का संचालन आपको अब स्कूल में जाकर कराना होगा। जिला प्रशासन व शिक्षा विभाग की ओर से अन्य महत्वपूर्ण कार्य और दायित्वों का संचालन भी आपको करना होगा। तो साथियों, आज की वीडियो में इतना ही। आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो पे कमेंट्स करें। इसके साथ साथ अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।